घर का इंटीरियर का वर्क करवा रहे हो और आइडिया नहीं है कि wardrobe बनाने का कितना खर्चा लगेगा या बेड बनाने का, टीवी यूनिट बनाने का, टाइल लगाने का या डोर बनाने का, तो या Wall panel लगाने का।
किचन बनाते हमेशा एक चीज़ दिमाग में रहती है कि किचन हम कार।
आज की वीडियो देख लो, एक एक रेट आपको पता चल जाएगा। Interior work में labour rate क्या चल रहा है, विद मटेरियल क्या चल रहा है, आपको एक आइडिया लग जाएगा। उसके बाद आप बार्गेनिंग कर सकते हो कि नहीं ये इतने में नहीं इतने में करके दो, क्योंकि मार्केट रेट ये चल रहा है। तो आपको मैं आइडिया दे दूंगा, उसके बाद आप काम करवा सकते हो। तो सब शुरू करते हैं। सबसे पहली चीज है wardrobe या अलमीरा भी बनाई जाती है हमारे घर में। तो अगर आप अलमीरा या wardrobe बनाते हो, अगर एग्जांपल लेते हैं दस बाई सात की हमारी wardrobe बनने वाली है, जो इस समय carpenter rate ले रहे हैं वो ले रहे हैं दो सौ अस्सी से तीन सौ रुपया पर स्क्वायर फीट। कितना? दो सौ अस्सी से तीन सौ रुपया पर स्क्वायर फीट। और सत्तर स्क्वायर फीट हुआ अगर हमारा तो दो सौ अस्सी से मल्टीप्लाई करते हैं तो उन्नीस हजार छह सौ रुपया हमारा wardrobe बनाने के लिए कारपेंटर ले जाते हैं। ये एक रेंज आपको आइडिया लग गया, दो सौ अस्सी तीन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट देने, कई जगह ढाई सौ भी चल रहा है, मतलब रेंज आपको आइडिया लग गया। अगर विद मटेरियल किसी को काम देना है तो वो रेट चल रहा है इस समय एक हजार से बारह सौ रुपया पर स्क्वायर फीट। बाकी विद मटेरियल डिपेंड किस पे होता है, टोटल डिपेंड होता है कि मटेरियल की क्वालिटी क्या यूज होने वाली है, क्योंकि प्लाई ही तीन चार किस्म की आती है, माइका ही दस किस्म का आता है, जो इसकी एसेसरीज हैं वो पंद्रह किस्म की आती है। तो जितनी एसेसरी लगाने वाले हो उस पर डिपेंड होता है। तो बाकी आपको हजार से बारह सौ रुपये पर स्क्वायर फीट दोगे, एक अच्छी अलमीरा बन के रेडी हो जाएगी। अगर दस, दस बाय सात की हम अलमीरा बना रहे हैं, wardrobe बना रहे हैं, तो कुछ तिहत्तर हजार पांच सौ रुपया हमारा खर्चा आ जाता है। तो इससे आपको wardrobe का आइडिया लग गया। अगर आप बेड बनाने चाहते हो, नॉर्मल बेड हमारा क्या रहता है, सत्तर बाई बहत्तर या बहत्तर बाई बहत्तर रहता है। तो अगर एग्जांपल लेते हैं छह बाय साढ़े छह फीट का हम बेड बनाते हैं एक, तो इस समय जो labour rate चल रहा है, कारपेंटर जो खर्चा लेता है ढाई सौ रुपया पर स्क्वायर फीट के हिसाब से लेता है, मतलब तीन सौ भी लेगा, चार सौ भी लेगा और दो सौ भी ले सकता है। डिपेंड होता है किस हिसाब का बेड बना रहे हो। जैसे आप नॉर्मल बेड देख रहे हो, सिंपल पीछे फोम लगी है और जो प्लाई है कोई नॉर्मली यूज की है, तो इसका ढाई सौ रुपये पर स्क्वायर फीट। अगर आपका छः बाय साढ़े छः का बेड बन रहा है तो कुछ नौ से दस हज़ार रुपया कारपेंटर का खर्चा आएगा। अगर विद मटेरियल देते हो, फिर मैंने कहा विद मटेरियल जब भी देना है, प्लाई बहुत किस्म की आती है, मटेरियल बहुत किस्म का आता है। नॉर्मल प्लाई सब कुछ नॉर्मल पकड़ते हो तो साढ़े छः सौ रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपका बेड रेडी हो जाता है। मतलब अगर आपका बेड है छः बाय साढ़े छः का तो साढ़े छः सौ रुपये पर स्क्वायर फीट हम विद मटेरियल दे रहे हैं, कारपेंटर भी और विद मटेरियल बना के देगा। कुछ पच्चीस हज़ार रुपये में हम आपका बेड रेडी हो जाता है, एक अच्छा बेड। क्लियर। अगला अगर टीवी यूनिट बनाते हैं, देखो टीवी यूनिट का जो रेट इस समय चल रहा है उसमें आजकल बहुत चीज़ें यूज़ कर रहे हैं। ये मैं बात कर रहा हूँ प्लाई बोर्ड और माइका, लेमिनेट और प्लाई बोर्ड यूज़ कर रहे हैं, तो labour rate है तीन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट। फिर आजकल उसमें लोवर्स लगा रहे हैं, यूवी शीट्स लगा रहे हैं, मतलब बहुत डिजाइन आ रहे हैं। तो जितना खतरनाक डिजाइन होगा तो उतना खर्चा बढ़ेगा। अगर आप सिर्फ लेमिनेट और प्लाई से बनाते हो कोई भी डिजाइन, तो अगर छः बाई सात का हमारा एक टीवी यूनिट बन रहा है, बड़ा, बड़ा सा टीवी यूनिट बनाया, तो तीन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट मार्केट रेट है, तो बारह हज़ार छः सौ रुपये का मिस्त्री का खर्चा आ गया, कारपेंटर का खर्चा आ गया। और अगर हम विद मटेरियल दे देते हैं उसको, बट इसमें ध्यान रखना है प्लाई के बहुत ब्रांड आते हैं और वो पहले आपको डिसाइड करना पड़ेगा। तो 800 से साढ़े आठ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट चल रहा है। तो कुछ छः बाई सात का अगर टीवी यूनिट बनाते हैं अच्छा सा, ठीक है, प्लाई और लेमिनेट से, तो कुछ तैंतीस हज़ार छः सौ रुपया हमारा इसका खर्चा आ जाएगा। फिर आगे बढ़ते हैं, अगर हम फॉल सीलिंग करवाते हैं, तीन चार किस्म की फॉल सीलिंग होती है हमारी, पीओपी की होती है, जिप्सम होती है, पीवीसी की होती है। अगर हम करवाते हैं पीओपी की फॉल सीलिंग और अच्छा सब कुछ अच्छा ब्रांड सब कुछ लगा रहे हैं, तो एक सौ दस रुपया पर स्क्वायर फीट इस समय रेट चल रहा है, ठीक है। मटेरियल भी आ गया, लेबर भी आ गया, इसमें विदाउट मटेरियल कम ही काम करते हैं लोग, तो लेबर और मटेरियल दोनों मैंने आपको बता दिया। तो अगर आपका दस बाई दस का रूम है, उसकी फॉल सीलिंग आपको करनी है, कुछ आपको ग्यारह हज़ार रुपया उसका खर्चा आ जाएगा। फिर जिप्सम की फॉल सीलिंग करवाते हैं, उसका रेट चल रहा है अस्सी से पचासी रुपये पर स्क्वायर फीट। अगर दस बाई दस का रूम है, आपको कुछ आठ हज़ार से पचासी सौ रुपया खर्चा आ जाएगा विद मटेरियल विद लेबर, ठीक है। अगर पीवीसी की फॉल सीलिंग करवाते हैं, कुछ सत्तर रुपये से पचहत्तर रुपये पर स्क्वायर फीट खर्चा इस समय चल रहा है। दस बाई दस का कमरा है तो सात हज़ार से पचहत्तर सौ रुपया विद मटेरियल के साथ आपको काम हो जाएगा। फिर अगर टाइल का काम करवाते हैं हम, फ्लोरिंग की टाइल का, ठीक है, अगर सिर्फ लेबर रेट अगर हम बात करें तो वो चल रहा है पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से। कितना? पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट। दस बाई दस का कमरा अगर आपका है तो आपका पंद्रह सौ रुपया लेबर का खर्चा आ जाएगा। फिर अगर आपका विद मटेरियल किसी ठेकेदार को देना है तो आपको 120 से 135 रुपये पर स्क्वायर फीट देना पड़ेगा। लेकिन इसमें क्या होगा, टाइल के रेट पे डिपेंड है। टाइल का अगर आप लेते हो साठ रुपये पर स्क्वायर फीट वाली तो आपको 135 देना पड़ेगा। अगर लेते हो पचास रुपये पर स्क्वायर फीट वाली टाइल तो आपको 125 देना पड़ेगा। अगर लेते हो चालीस रुपये पर स्क्वायर फीट वाली टाइल तो आपको 120 रुपया। तो मतलब टाइल पे डिपेंड होता है फिर आपका, क्योंकि कोई भी विद मटेरियल काम देते हो उसमें मटेरियल की वैरायटी बहुत ज़्यादा आती है। तो इंटीरियर में यही दिक्कत होती है कि आप इतनी जल्दी काम को नहीं करवा सकते, क्योंकि मटेरियल आपको वो बोलेगा, अगर कोई आपको दो सौ रुपये रेट बोलता है तो वो बोलेगा कि ये मैं मटेरियल यूज़ कर रहा हूँ, वो दूसरा कर रहा होगा। मतलब मटेरियल की बहुत वैरायटी होती है तो दिक्कत आ जाती है। अगला, अगर डोर बनाते हो, फ्लश डोर का इस समय बहुत ट्रेंड है, डिमांड है फ्लश डोर की, तो अगर हम तीन बाई सात का नॉर्मल डोर बनाते हैं, फ्लश डोर मतलब बोर्ड पीछे लगाया, ऊपर लेमिनेट चिपकाना है, तो ढाई सौ रुपये पर स्क्वायर फीट आपसे कम से कम एक कारपेंटर ले जाएगा। तीन बाई सात का डोर होगा,
200 से 250 अगर रेट है, 200 रुपये अगर हम पकड़ते हैं तो कुछ बयालीस सौ रुपया कारपेंटर आपका ले जाएगा। ये मैक्सिमम रेट है, इससे कम में ही हो जाएगा। बाकी अगर प्रोफाइल लगाते हो और डिज़ाइन बनाते हो तो और ज़्यादा रेट बढ़ते रहते हैं। अगर विद मटेरियल देते हो वो चल रहा है साढ़े चार सौ से साढ़े पाँच सौ रुपये पर स्क्वायर फीट। तो अगर तीन बाई सात का डोर बनाते हो कुछ दस हज़ार से ग्यारह हज़ार रुपया आपका विद मटेरियल ले जाएगा। अगर घर में पेंट वर्क करवाते हो, देखो लेबर रेट इस समय चल रहा है बारह रुपये से पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट, जिसमें दो कोट पुट्टी, प्राइमर और पेंट करके वो देगा, ठीक है, ये बारह से पंद्रह रुपये पर स्क्वायर फीट।
अगर आप विद मटेरियल किसको देते हो तो 30 से 40 रुपये वो चलता है। बाकी मेट पेंट की क्वालिटी 10 वैरायटी आती है तो उस पर भी डिपेंड होता है। देखो अभी अब मॉडुलर किचन बनाते हैं, वो भी इंटीरियर में हमारा काउंट हो रहा है। अगर किसी मिस्त्री को आप मॉडुलर किचन बनाने को देते हो, वो 300 से 400 रुपया पर स्क्वायर फीट लेता है। कितना? 300 से 400 रुपये पर स्क्वायर फीट। आपके कैबिनेट नापता है, वो पूरा किचन नहीं नापेगा। जो जो डिज़ाइन बनेगा, जो बार बार माइका जहाँ जहाँ लगेगा वो एरिया वो नापेगा। तो अगर आपका 50 स्क्वायर फीट होता है बार बार का एरिया, पचास इंटू तीन सौ कर लेना। फिर इसमें भी बहुत हो जाता है। अगर एक्रेलिक शीट, दो किस्म की शीटें आती हैं, लेमिनेट या एक्रेलिक लगाते हैं, तो एक्रेलिक थोड़ी महंगी होती है, वो चार सौ रुपये पर स्क्वायर फीट ले लेगा। लेमिनेट लगाओगे तो वो तीन सौ रुपये पर स्क्वायर फीट ले लेगा। अगर विद मटेरियल किसी को देते हो तो अगर लेमिनेट से बनाता है वो बारह सौ से तेरह सौ रुपये लेता है। बट इसमें भी मटेरियल मैंने कहा बहुत क्वालिटी का होता है, तो बेसिक रेट हो गया। अगर एक्रेलिक के साथ देते हो तो वो आपका दो हज़ार रुपये पर स्क्वायर फीट तक पहुंच जाता है। तो ये आपको आइडिया लग गया।
तो आपको लेबर रेट तो आइडिया लग गए होंगे। अभी मैं बताता हूँ आपको वॉल पैनलिंग का बहुत ट्रेंड है। सात से आठ किस्म की वॉल पैनलिंग होती है Interior work में, तो Interior work इसी पे डिपेंड होता है। तो इसका खर्चा कितना आता है वो मैं आपको बताता हूँ पर स्क्वायर फीट। काफ़ी ऑप्शन है, सारे ऑप्शन भी आपको पता चल जाएंगे।
सबसे पहला ऑप्शन है आपके लिए वॉलपेपर। सबसे सस्ता है और देखने में लग्जरी लुक देता है। कोई भी होटल में चले जाओ, वहाँ पे दीवारों पे वॉलपेपर होंगे ही होंगे। तो कुछ ऐसा वॉलपेपर वो दिखता है जिसमें आपको जो पैटर्न चाहिए हर एक पैटर्न मिल जाएगा। इसमें आपको सस्ते रेंज से महंगी रेंज तक पहुंच जाओगे आप। इसको लगभग आपको लगाने का खर्चा जो स्टार्ट होता है वो अस्सी रुपये से नब्बे रुपये पर स्क्वायर फीट होता है। मतलब आपकी अगर दस बाई दस की दीवार है बेड के पीछे वाली, तो आपको कुछ आठ हज़ार रुपया खर्चा आ जाएगा एक दीवार पे वॉलपेपर लगाने में। लेकिन वॉलपेपर की भी क्वालिटी बहुत ज़्यादा डिफ्रेंशिएट करती है मार्केट में, तो उसी हिसाब से उसका प्राइस भी होता है। लेकिन एक अच्छी क्वालिटी का वॉलपेपर आपको अस्सी से नब्बे रुपये पर स्क्वायर फीट में लेबर प्लस मटेरियल के साथ मिल जाता है। तो जो भी रेट मैं आज आपको बताऊंगा, मटेरियल और लेबर दोनों इसमें इंक्लूड है। और कौन सा वॉलपेपर आपको लेना है, कैसे क्वालिटी चेक करना है, उसके लिए डिस्क्रिप्शन में वीडियो मैंने पूरे एक्सप्लेन करके बना दिया, वो डाल चुका हूँ, वो देख लेना। इसके बाद अगला ऑप्शन आपके पास आ जाता है सस्ते में, वो है pvc panel. pvc panel भी बेडरूम की दीवार के पीछे बहुत अच्छी लुक देते हैं। भले आप इसको अपने सोफे के पीछे लगाओ, भले लिविंग रूम में, भले पूरे घर में आप इसको लगवा सकते हो, काफ़ी अच्छा लुक देते हैं। जो मार्केट में इस समय काफ़ी ट्रेंडी लुक के साथ pvc panel आ गए हैं। पहले कुछ लिमिटेड कलर्स होते हैं, लिमिटेड पैटर्न होते थे, आजकल बहुत तरीके के आपको दिखेंगे मार्केट में, आप ले सकते हो। तो इस समय जो मार्केट में इनका रेट चल रहा है वो चल रहा है पचपन रुपये से पैंसठ रुपये पर स्क्वायर फीट। इसमें भी लेबर प्लस मटेरियल इंक्लूड है, लेकिन आपके एरिया में ये महंगे हो सकते हैं क्योंकि अगर आप होलसेल से लेते हो, ये पचपन जो पैंसठ में बोल रहा हूँ, ये आपको चालीस से पचास रुपये पर स्क्वायर फीट में भी मिल जाते हैं। बाकी इनकी भी क्वालिटी आपको देख के ही लेनी है। pvc panel की लाइफ अगर हम बात करें तो अगर अच्छे से उनको रखोगे तो आठ से दस साल इनको कुछ नहीं होता है। थोड़े टाइम बाद इनका कलर फेड होने के चांसेस होते हैं, लुक थोड़ी डल होने लग पड़ती है। लेकिन एक अच्छा ऑप्शन है अपने बेड के पीछे लगवाने के लिए। नेक्स्ट जो ऑप्शन आपके पास आता है, इस समय ट्रेंडिंग में है, वो है UV marble sheets. UV marble sheet एक लुक आपको देती है इटालियन मार्बल, इटालियन टाइल की तरह, जिसको आप अपने wardrobe पे यूज़ कर सकते हो, जिसको आप अपने बेड के पीछे डिज़ाइन बनवा सकते हो, अपनी वॉल कहीं भी यूज़ कर सकते हो। ये बहुत अच्छा लगता है। इससे लोग टीवी यूनिट्स बना रहे हैं, अपने बेड के पीछे यूज़ कर रहे हैं, अपने सोफे के पीछे इसको लगवा रहे हैं। क्योंकि देखो इसमें क्या है, ये विद इन और वाला काम है। मतलब अगर आप यूवी मार्बल शीट दीवार पे लगवाते हो, ये तीन से चार घंटे में एक दीवार पे लग जाता है। तो अगर आपकी दस बाई दस की दीवार है तो आपको अप्रॉक्स कुछ दस हज़ार से बारह हज़ार रुपया खर्चा आ जाता है दीवार पे लगाने का। और इसका जो रेट चल रहा है वो चल रहा है सौ से एक सौ चालीस रुपया पर स्क्वायर फीट अगर आप अच्छी क्वालिटी की यूवी मार्बल शीट लगाते हो। इसमें भी लेबर प्लस मटेरियल मैंने बोल दिया है। और जो मैं आपको आइडिया दे रहा हूँ रेट का, ये हर लोकेशन पे दस बीस रुपये आगे पीछे हो सकता है। मटेरियल की क्वालिटी भी, भी होती है, लेबर का भी रेट होता है, तो वो अलग अलग हिसाब से होता है। लेकिन लगभग ये स्टैंडर्ड रेट है। इससे अगर कोई दो सौ रुपया बोल दे या तीन सौ रुपया तो वो एक्स्ट्रा कॉस्ट आपसे ले रहा है। अगला ऑप्शन आपके पास हो जाता है जो पीवीसी के फ्लूटेड पैनल आजकल चल रहे हैं, बहुत सुंदर दिखते हैं फ्लूटेड पैनल। तो मार्केट में आपको 80 से 90 रुपये पर स्क्वायर फीट के हिसाब से फ्लूटेड पैनल मिल जाएंगे, जो आपके घर को एक अलग ही लुक दे देते हैं। इनको आप अपने ऑफिस में लगाइए, आप अपने बेड के पीछे यूज़ कर सकते हो। तो ये आपके घर के लिए ऑप्शन हो सकता है। इसमें भी काफ़ी कलर्स आपको मिलते हैं। ब्राउन कलर मोस्टली लोग चूज़ करते हैं क्योंकि वो एक वाइब्रेंट रहता है हमेशा की तरह, लेकिन आपको इसमें काफ़ी कलर्स भी मिल जाएंगे। अगर आपकी 10 बाई 10 की दीवार है तो आपको कुछ आठ हज़ार से नौ हज़ार रुपया पर स्क्वायर फीट, नौ हज़ार रुपया खर्चा पड़ जाएगा मटेरियल प्लस लेबर के साथ। अगला ऑप्शन बहुत अच्छा है पीयू स्टोन। ये थोड़ा कॉस्टली ऑप्शन है, लेकिन आप इसको एंट्री में यूज़ कर सकते हो, अपनी एंट्री की वॉल पे या अपने बेडरूम के वॉल के पीछे। तो इसका जो पीयू स्टोन, ये सामने आप स्टोन देख रहे हो, एक नकली स्टोन है, पीयू से फोम से बनता है। और ये जितना ज़्यादा इसकी मोटाई होती है, थिकनेस होती है, उतना ज़्यादा ये कॉस्टली होता है। और इसमें भी आपको कलर्स पैटर्न्स काफ़ी मिल जाएंगे। ऐसा लगेगा कि अपने अपने दीवार पे पत्थर सा लगाया हुआ है। और इसको ये यूनिक लुक देता है क्योंकि काफ़ी लोगों को इसके बारे में पता नहीं है, और जिनको पता है कॉस्ट की वजह से लोग लगवाते नहीं है। अगर आप अपनी दीवार पे लगवाते हो तो आपको 220 से 300 रुपया पर स्क्वायर फीट इसका खर्चा पड़ जाएगा। अगर आपकी 10 बाई 10 की दीवार है, लगभग आपका जो बाईस हज़ार से तीस हज़ार रुपया खर्चा आ जाता है एक दीवार पे लगाने का, तो काफ़ी खर्चा इसको लगाने का पड़ जाता है। अगला ऑप्शन आपके लिए इसमें है वो है Wpc louvre. Wpc louver क्या हो गए, ऐसे कुछ शेप वो देखते हैं। पहले क्या होता था, इसे लकड़ी से बनाया जाता था, मतलब पूरा मोल्ड किया जाता था, लकड़ी को कटिंग कर करके ये पैटर्न बनाए जाते थे। फिर धीरे धीरे डब्ल्यू पी सी लोवर्स आ गए तो उन्होंने ये मार्केट ले ली, क्योंकि इसमें काफ़ी कलर्स मिलते हैं, काफ़ी लुक ये देते हैं। तो आप अपने बेडरूम के पीछे इसको यूज़ कर सकते हो, कहीं भी इसको दीवार पे लगाओ। लेकिन एक चीज़ मैं ध्यान दे दूं, जो भी पैनलिंग हम करवाते हैं, भले पीवीसी है, जो भी पैनलिंग एक दीवार पे लगती है अच्छी, अगर पूरे घर में वो करवाने जाओगे तो वो बहुत वियर्ड सा लगेगा। तो आपको हमेशा एक चीज़ करना है, जो भी दीवार को आप हाईलाइट करने वाले हो उसी दीवार पे ये पैनलिंग करना। तो डब्ल्यू पी सी लोवर लगाने का जो खर्चा हमें पड़ जाता है 180 से 190 रुपये पर स्क्वायर फीट हमारा मार्केट इस समय रेट चल रहा है। तो अगर आ, एक 10 बाई 10 की दीवार है तो आपको अठारह हज़ार से उन्नीस हज़ार रुपया खर्चा आ जाता है। बाकी हर लोकेशन पे डिपेंड होगा रेट, 10-20 रुपये आगे पीछे हो सकता है। और मटेरियल की क्वालिटी चेक करके ही लेना। अगर मैंने 180 190 बोल दिया तो मैं अच्छी क्वालिटी का मटेरियल बोल रहा हूँ। तो अगर आपको कोई डेढ़ सौ रुपये पर स्क्वायर फीट मटेरियल 180 का दे देगा तो दिक्कत आ जाएगी। तो मार्केट में जब भी pvc panel लेने है, तीन चार दुकानों में जाके पता करना है, उसकी थिकनेस देखनी है, क्वालिटी देखनी है। अगला जो आपके पास ऑप्शन हो जाता है लोवर्स में ही, अगर आपको डब्ल्यू पी सी लोवर्स अच्छे लग रहे हैं लेकिन कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा लग रही है, तो इसमें ही सस्ता ऑप्शन भी होता है पीवीसी लोवर्स। तो पीवीसी ने भी अपने लोवर्स निकाले हैं तो बहुत अच्छी लुक वो भी देते हैं, सेम उसी की तरह दिखती हैं, लेकिन क्वालिटी थोड़ी कम हो जाती है। लेकिन हमें दीवार पे क्वालिटी क्या करनी है, क्योंकि थोड़े टाइम बाद हमें इसको चेंज करना है, कौन सा इस पर लोड आने वाला है, कौन सा हम तोड़ने वाले हैं, तो आप इसके साथ भी जा सकते हो पीवीसी लोवर्स के साथ। तो पीवीसी लोवर्स लगाने का खर्चा आपको 130 से 140 रुपए पर स्क्वायर फीट पड़ जाएगा और ये अच्छी लुक आपके घर को देंगे, तो इसको भी आप अपने ऑप्शन में ऐड कर सकते हो। अगला ऑप्शन जो आपके पास आ जाता है वो है मोल्डिंग का। मोल्डिंग बहुत अच्छी लुक देती है, एक पेरिस लुक अगर आपको अपने घर में चाहिए एक सस्ते में, तो ये लुक आप अपना सकते हो। पीवीसी की मोल्डिंग आती है, लकड़ी की मोल्डिंग आती है, और भी काफ़ी मटेरियल जिनकी मोल्डिंग होती है। मोल्डिंग कुछ ऐसी दिखती है दीवार पे और सर्कुलर पैटर्न्स आप जब बनाते हो तो बहुत सुंदर ये दीवार पे दिखते हैं। तो इसको, इससे भी आप अपने हॉल की वॉल को हाईलाइट कर सकते हो, बेडरूम की हॉल वॉल को हाईलाइट कर सकते हो। तो इसमें जो आपका खर्चा पड़ जाता है लगभग 130 से 160 रुपया पर स्क्वायर फीट रनिंग फीट के हिसाब से इसका रेट होता है। इसका स्क्वायर फीट के हिसाब से नहीं होता है, जितनी लंबा डिज़ाइन आप बनाओगे तो उतना इसका रेट हो जाएगा। तो मतलब एक रनिंग फीट का 130 से 160 रुपया रेट पड़ जाता है। अगर 20 रनिंग फुट होता है या 10 रनिंग फुट होता है तो उसको आप मल्टीप्लाई कर लो, आपका तेरह हज़ार या चौदह हज़ार रुपया खर्चा आपका आ जाएगा। तो इस हिसाब से कैलकुलेशन की जाती है। बाकी दीवार पे आप प्रोफाइल लाइट का भी ट्रेंड है, आप इसको फॉल सीलिंग में करवाओ, भले आप दीवार पे करवाओ, लोग दीवारों पे भी करवाते हैं, पैटर्न्स बनाते हैं, बहुत सुंदर दिखते हैं, जैसे सामने आप देख रहे हो। तो ये प्रोफाइल लाइट यूज़ की गई है। तो इसका भी जो रेट होता है वो रनिंग फीट के हिसाब से होता है, दो सौ बीस से दो सौ तीस रुपये रनिंग फीट के हिसाब से ये मार्केट में आपको अच्छी क्वालिटी की लग जाएगी, मटेरियल प्लस लेबर। तो कुछ जो भी डिज़ाइन बनाओगे उसको लंबाई उसकी नापनी है आपको। अगर आपकी दस फुट है तो आपको उसके लिए पर स्क्वायर रनिंग फीट के हिसाब से दो सौ बीस रुपया देना पड़ेगा। अगला ऑप्शन है आपके पास पीओपी की। पीओपी के डिज़ाइन भी हम काफ़ी दीवार पे बनाते हैं। तो पीओपी का जो खर्चा है एक सौ चालीस से डेढ़ सौ रुपया पर स्क्वायर फीट के हिसाब से आपको पड़ जाता है अगर आप दीवार पे करवाते हो। एक और ऑप्शन आपके पास आता है वो है स्टूको पेंट का। तो स्टूको पेंट अगर दीवार पे लगवाते हो तो वो ऐसे तो आपको अस्सी नब्बे रुपये पर स्क्वायर फीट मिल जाएगा, लेकिन वो बेसिक लुक होगी। अगर अच्छी लुक आपको अपने दीवार पे चाहिए तो स्टूको पेंट में एक सौ अस्सी से एक सौ नब्बे रुपये पर स्क्वायर फीट आपको अच्छी लुक मिल जाएगी। स्टूको पेंट के कुछ ऐसे पैटर्न रहते हैं कि एक मार्बल लुक सी आपकी दीवार पे बना देते हैं वो, तो ये आप अपनी दीवार पे लगवा सकते हो। तो ये कुछ ऑप्शन है जो अपनी आप वॉल पेंटिंग में ऐड कर सकते हो। रेट भी लगभग आपको पता चल गया।